नमस्कार दोस्तों, अगर आपसे कहा जाए कि आज से 20-30 साल बाद अगर आपसे करोड़ों रुपए का डिमांड किया जाए तो अचानक से आपके पास करोड़ों रुपए शायद न मिले। लेकिन अगर हम लोग सिस्टमेटिक और एक डिसिप्लिन मैनर से छोटे-छोटे अमाउंट को इन्वेस्ट करें अपने सेविंग्स से, सिर्फ छोटा सा अमाउंट पाँच सौ हज़ार रुपये, तो बेशक आप तीस साल बाद डेढ़ दो करोड़ के मालिक हो जाएंगे। क्योंकि हमारे यहाँ कहावत है, बूंद बूंद से तालाब भरता है। लेकिन हमारे दिमाग में बात नहीं आती कि भैया पैसे को इन्वेस्ट कहाँ करें, कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे हमारे इन्फ्लेशन रेट को भी बीट करे, अच्छा खासा Return भी बना के दे और हमें बहुत ज़्यादा मार्केट की जानकारी भी न रखना पड़े। क्योंकि हम देश के अंदर फाइनेंशियल लिटरेसी नाम के चीज़ नहीं है। हम लोग फाइनेंशियल लिटरेसी के नाम पे क्या है भाई, जीरो है, शून्य है। तो कौन सा ऐसा चीज़ है कहाँ पे पैसे इन्वेस्ट करना चाहिए, तो उसके लिए सबसे बेस्ट जगह है भैया mutual Fund. हम आज एक ऐसे mutual Fund लेके आए हैं आप लोगों के लिए कि उसने लगभग एवरेज हर साल 25% का cagr बना के दिया है, कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट, यानी हर साल आपको 25% का इंक्रीजमेंट मिल रहा है। अगर आप सिर्फ पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो आप कई करोड़ के मालिक हो जाएंगे कुछ समय बाद, क्योंकि बूंद बूंद ही तालाब भरता है। हमारी सबसे बड़ी हैबिट है कि हम लोग जानते नहीं हैं इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया को, डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करते, एफडी कर देते हैं, सेविंग अकाउंट में पैसे रखे रहते हैं, क्योंकि पाँच सौ रुपये और हज़ार रुपये पर मंथ का इन्वेस्टमेंट कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इस तरीके से हमारा कुछ सेविंग का पैसा इन्वेस्टमेंट हमारी इकोनॉमी के अंदर भी जाता है और एक छोटे-छोटे बूंद बूंद करके हमारे पास एक तालाब यानी ह्यूज कैपिटल क्रिएशन भी हो जाती है। चलिए बिना देर किए हुए हम लोग देखते हैं कि भैया वो फंड कौन सा है जहां पे हम लोग को पैसे को इन्वेस्ट करना है। ICICI Prudential Business Cycle Fund. अब कितने लोग क्या होता है ना कि फंड का नाम देख लिए भाई चलेगा इन्वेस्टमेंट करने, ऐसा मत करो भाई, this is not a good habit. क्योंकि ऐसा करते हो तो भैया अपना जो थोड़ा बहुत पैसा है ना उसको डुबाने के चक्कर में पड़े हो। बिना फंडामेंटल एनालिसिस के, बिना पूरा वीडियो देखे आप किसी निष्कर्ष पे मत निकलिए। पूरा हम लोग ए टू जेड सारा एनालिसिस करेंगे, देन आफ्टर आप डिसाइड करिए कि यहाँ पे पैसे इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सबसे पहले बात करें हम लोग रिटर्न्स की, तो एक साल के अंदर इसने 40% का रिटर्न्स बना कर दिया अपने इन्वेस्टर्स को। तीन साल के अंदर 26% और ओवरऑल भी ये लगभग 25 पॉइंट कुछ यानी लगभग अप्रॉक्स 26% का एवरेज Return बना करके दिया है। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि भाई फंड में पोटेंशियल है, दम है, यहाँ पे पैसे इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ा जा सकता है। बहुत अधिक अमाउंट नहीं, सिर्फ पाँच सौ रुपये छोड़ दो ना, क्या जाता है। देखेंगे कि पाँच सौ अगर आप इसमें sip करते हैं तो कितने साल में आप करोड़पति बन जाएंगे, दो करोड़ के मालिक बन जाएंगे। ए टू जेड सारा इन्फॉर्मेशन देखेंगे, वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि अधिक से अधिक लोगों को बेनिफिट मिल सके। अगर हम लोग बात करें इसके मार्केट कैप्चरिंग का, तो मार्केट कैप्चरिंग है भैया लार्ज कैप में लगभग मैक्सिमम पैसे जा रहे हैं, यानी टॉप हंड्रेड कंपनियों में आपके पैसे जा रहे हैं sixty seven percent, mid cap में ट्वेंटी थ्री परसेंट और स्मॉल कैप में फोर परसेंट। यानी लॉन्ग टर्म के लिए ये आपका फंड जबरदस्त होने वाला है। रिस्क, क्योंकि आपके जो टोटल मैक्सिमम फंड जो है वो टू फिफ्टी कंपनी में जा रहे हैं। मैक्सिमम जो फंड है वन हंड्रेड में और जो ट्वेंटी थ्री है वन हंड्रेड के ऊपर और टू फिफ्टी के नीचे वाली कंपनियों में जा रहे हैं। तो ये फंड जबरदस्त होने वाला है। और इसके कुछ सेक्टर्स ऑफ एलोकेशंस की बात करें तो लगभग finance, एनर्जी, ऑटोमोबाइल्स, कंस्ट्रक्शन और टेक्नोलॉजी, ये पांच ऐसे सेक्टर्स हैं जिसको हम लोग आप हमारे देश के, इंडिया के बैकबोन बोल सकते हैं, क्योंकि इन सेक्टर्स में पिछले कुछ सालों में ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिला है। और इन फ्यूचर हमारा पूरा इकोनॉमी, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री ने सेवन ट्रिलियन दो हज़ार तीस तक का एक टारगेट रखा है, सेवन ट्रिलियन, उसको पूरा करने के लिए इन सेक्टर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपको टेक्नोलॉजी चाहिए, कंस्ट्रक्शंस इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए चाहिए ही चाहिए, ऑटोमोबाइल्स आप देख रहे हो भाई, और उसके बाद एनर्जी चाहिए चाहिए, और finance बैंकिंग सेक्टर तो एक तरीके से कहो कि भाई वो हमारा नर्व सिस्टम बन गया है, बिना उसके तो कुछ काम ही नहीं होने वाला है। इसीलिए पिछले कुछ सालों में इसने अच्छा खासा रिटर्न्स बना के दिया है और इन सेक्टर्स में अगर इसके पैसे इन्वेस्ट होते हैं तो निश्चित तौर पे फ्यूचर में भी अच्छा खासा रिटर्न्स बना करके दे सकते हैं। <clears throat> इसके कुछ बेसिक इंफॉर्मेशंस की बात करें तो यहाँ पे फंड साइज लगभग आठ हज़ार करोड़ के करीब है, यानी सात हज़ार छः सौ, और एक्सपेंस रेशियो वन के नीचे है। एक्सपेंस रेशियो जितना कम हो उतना हमारे लिए बेटर होता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में हम लोग एक्सपेंस रेशियो को ध्यान में रख के काम करते हैं, क्योंकि आपको हर साल एक परसेंट का एक्सपेंस रेशियो देना पड़ता है अपने फंड को मैनेज करने के लिए। एज की बात करें तो बहुत पुराना फंड नहीं है, तीन साल हुआ है, लेकिन इसके फंड साइज देख करके लग रहा है कि भाई लोगों ने इसमें ज़बरदस्त विश्वास दिखाया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें जो है वो है इसकी N V A, net assets value per unit price. अगर आप सौ रुपये भी इन्वेस्ट करते हो इसमें, क्योंकि इसमें मिनिमम जो sip की वैल्यू है वो सौ रुपये है और लमसम जो है उसमें आप पाँच हज़ार कर सकते हैं। sip का मतलब कि हर महीने एक fix amount systematic investment plan, और लमसम का मतलब एक बार आप फिक्स अमाउंट जमा करते हो। तो सौ रुपये का इसमें मिनिमम sip कर सकते हैं। तो सौ रुपये भी sip करते हैं अगर आप, तो लगभग आपको पाँच यूनिट मिल जाएगा।
हाँ, और 200 करते हैं तो 10 मिल जाएगा। इसी तरह अगर आप 500 कर देते हैं तो समझ जाइए लगभग 25 के करीब आपके पर यूनिट मिल जाएंगे, 500 में 25 यूनिट। तो ये सबसे बढ़िया बेनिफिट्स है, 25 यूनिट आप हर महीने आपको इसके मिलते जाएंगे। हो सकता है कि इसकी प्राइस बढ़ती है तो थोड़ा से कम मिलेंगे और घटती है तो ज़्यादा मिलेंगे। तो एवरेजिंग करने का भी आपके पास एक अच्छा खासा चांस रहता है। आइए हम लोग देखते हैं कि अगर आप 500 रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करते हैं, मान लीजिए कि आप 500 पर मंथ इस, आप क्या करते हैं, 500 रुपीज़ पर मंथ आप sip करते हैं। सिर्फ 500 की मैं बात इसलिए करता हूं क्योंकि 500 लोग हर एक लोग बचा लेंगे सर। और अगर आप 500 पर मंथ करते हैं, आपका टारगेट है भैया 30 ईयर्स, इससे कम भी आप टारगेट ले सकते हैं। और मान लें हम लोग इसने 26% का Return दिया है, मान लेते हैं कि 22% का पर एनम का Return बना के दिया ओवरऑल, इससे अधिक भी हो सकता है, इससे कम हो सकता है, हम लोग ने एवरेज लिया है। तो आपका जो टोटल investment हो जाएगा सर, टोटल investment जो आपका होगा वो हो जाएगा आपका लगभग 1,80,000 के करीब, यानी 1,80,000 रुपीस आपका टोटल investment हो जाएगा। और आफ्टर 30 इयर्स बाद, 30 साल बाद जो आपको टोटल Return मिलेगा सर, टोटल आपको जो टोटल वैल्यू बनेगी आपका, वो लगभग one lakh one point nine C R के करीब, यानी एक करोड़ नाइन्टी लाख। तो आप सिर्फ 500 रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करके, सिर्फ 500, आप करोड़ों के मालिक बन सकते हैं। अचानक आपसे पैसा मांगा जाए तो बिल्कुल नहीं हो सकता, लेकिन हर महीने हम लोग आराम से ये सोचो कि भैया चाय नाश्ता का पैसा थोड़ा सा एक्सपेंस हो गया हमारा, और आराम से हम लोग इसको कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आती है तो हाँ, सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।